हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। मैं विकास। आज आपकी करंट की क्लास है जिसमें हम एक सप्ताह की पूरी currentaffairs के प्रश्नों को देखेंगे और वन लाइनर में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपका पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस कोविड नाइन्टीन टीके को फरवरी 2022 में भारत के औषधि महानियंत्रक द्वारा आपातकालीन उपयोग की अनुमति दी गई है? तो ये दी गई है स्पुतनिक लाइट को, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, हाल ही में कौन सी क्रिकेट टीम हजारवां एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेलने वाली पहली टीम बनी? तो ये बनी है भारत। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय यानी वनडे में हजार मैच खेलने वाली पहली टीम बन गई है। अगला प्रश्न है कि कौन सा देश कोविड नाइन्टीन डीएनए वैक्सीन को लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ये बन गया है अपना भारत, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि किस राज्य में केंद्र सरकार ने 2022 में 4000 दूरसंचार टावर स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये किया है उड़ीसा सरकार ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला है कि किस अफ्रीकी देश ने फरवरी 2022 में अपना पहला अफ्रीकी राष्ट्र कप जीता है? तो ये जीता है सेनेगल ने, ठीक। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं कि किस लैब द्वारा भारत की पहली स्वदेशी जैव नमूना संग्रहालय किट विकसित की है? तो ये की है अजूका ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना का कौन सा लड़ाकू विमान सिंगापुर से अपने उड़ान कौशल का प्रदर्शन करेगा? सिंगापुर में अपने उड़ान कौशल का प्रदर्शन करेगा, तो ये करेगा आईएएफ का एलसीए तेजस, ठीक है। तो ये सिंगापुर में अपने उड़ान का प्रदर्शन करेगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में टाटा ओपन महाराष्ट्र का फाइनल किसने जीता? तो ये जीता है रोहन बोपन्ना और आर रामनाथन ने। इन दोनों ने टाटा ओपन महाराष्ट्र का फाइनल जीता है। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो हाल ही में उत्तराखंड का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो बनाया है अक्षय कुमार को। इससे पहले कौन था? तो इससे पहले जो थे वो थे ऋषभ पंत। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में किस देश ने एएफसी महिला एशियाई कप का खिताब जीता? तो ये जीता है चीन ने। और किसे हराकर जीता है? तो ये हराया है दक्षिण कोरिया को हराकर चीन ने जीता है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस राज्य के सात गांव ने सेगी योजना के तहत शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये तेलंगाना के सात गांव ने शीर्ष स्थान पाया है। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने लड़कियों के लिए आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है? आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम तो ये शुरू किया है कर्नाटक राज्य ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला है कि हाल ही में जेएनयू की पहली महिला कुलपति कौन बनी? तो जेएनयू की पहली महिला कुलपति बनी है शांतिश्री पंडित, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में बांग्लादेश भारत में कितने ब्रॉड गेज रेलवे वैगन खरीदेगा? तो ये खरीदेगा 420, ठीक है। प्रश्न अगला है कि हाल ही में नई दिल्ली में सघन मिशन इंद्रधनुष 4.0 का शुभारंभ किसने किया? तो ये किया है स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे 9 फरवरी। इसमें देखेंगे आपका पहला प्रश्न है कि किस मंत्री ने प्रौद्योगिकी संचालित समाधानों के लिए पावरथन 2022 नामक एक हैकथॉन लॉन्च किया है? तो ये किया है आर के सिंह ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा आयोजित नवीकरणीय ऊर्जा ASEAN भारत उच्च स्तरीय आभासी सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस दिन को सुरक्षित इंटरनेट दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो सुरक्षित इंटरनेट दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये मनाया जाता है 8 फरवरी को, ठीक है। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में किस कंपनी ने जम्मू कश्मीर में अप्सरा सड़क के विकास के लिए हस रोड, कौन सी road? Has road construction private limited के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2021 में से सम्मानित करने के लिए कितने रेलवे सुरक्षा बल कर्मियों को मंजूरी दी गई है? तो ये दी गई है 7 रेलवे सुरक्षा बल के कर्मियों को मंजूरी दी गई है। तो आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस देश में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है? तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है वो आपका जयपुर में बनने जा रहा है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि किस अंतर्राष्ट्रीय बैंक ने 2021 में भारत को रिकॉर्ड 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण प्रदान किया है? तो ये किया है एशियाई विकास बैंक ने। प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस राज्य ने जगन चेदोड़ योजना की दूसरी किस्त शुरू की है? तो ये की है आंध्र प्रदेश ने। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है, ब्रूज्ड पासपोर्ट के लेखक कौन है? यानी ब्रूज्ड, ब्रूज्ड पासपोर्ट एक पुस्तक है, उसके जो लेखक हैं वो है आपके साबी और विद। अगला प्रश्न है कि हाल ही में रॉबर्ट ब्लैक का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो रॉबर्ट जो ब्लैक थे वो ऑस्कर विजेता, बीएफएस, बीएफएक्स कलाकार, ऑस्कर विजेता थे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में प्रवीण कुमार सोबती का निधन हो गया, वे कौन थे? तो प्रवीण कुमार जो सोबती थे वो एशियाई खेलों के पूर्व स्वर्ण पदक विजेता थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि हाल ही में साड़ी बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? तो साड़ी बनाने के लिए आपका जलकुंभी का प्रयोग किया जाएगा। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि हाल ही में मुकेश अंबानी को पछाड़कर एशिया की सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं गौतम अडानी। पहले आपके मुकेश अंबानी थे और उनको पछाड़ करके, पीछे छोड़ करके अब बन गए आपके गौतम अडानी। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस कंपनी ने अपनी साइबर सचेत बीमा, साइबर सचेत बीमा पॉलिसी लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ये की है H D F C Ergo bank ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रश्न आपका अगला देखेंगे और 10 फरवरी, ठीक है, तो पहला प्रश्न है आपका कि किस, किसने अपना निफ्टी 100 इंडेक्स फंड और Nifty 100 equal weight index fund launch करने की घोषणा की है? तो ये की है H D F C asset management company ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में कृषि सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कृषि सचिव के रूप में किया गया है मनोज आहूजा को नियुक्त। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि हाल ही में अध्यक्ष कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है एस किशोर को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न अगला है कि किस भारतीय विश्वविद्यालय ने फ्रांस में राष्ट्रीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र के तहत लोरेन विश्वविद्यालय के साथ साझेदारी की है? तो ये की है महात्मा गांधी विश्वविद्यालय ने लोरेन विश्वविद्यालय के साथ। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता डॉक्टर एम गंगाधरन का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो ये एक विशेष यानी प्रसिद्ध इतिहासकार थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला देखेंगे और प्रश्न आपका अगला है कि सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच में सुधार के लिए किस सरकारी संस्थान ने US agency for international development के साथ जारी की है? तो ये की है नीति आयोग ने। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि किस राज्य के कैबिनेट ने गैर कानूनी धर्मांतरण निषेध विधेयक 2022 के मसौदे को मंजूरी दी है? तो ये दी है हरियाणा राज्य ने। हरियाणा राज्य ने क्या किया है? गैर कानूनी धर्मांतरण को रोकने के लिए एक मसौदे को मंजूरी दी है। प्रश्न अगला है कि कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम में शामिल होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो ये बना है जम्मू, आप जम्मू और कश्मीर। अगला प्रश्न है कि किस मंत्रालय ने भारत में संग्रहालयों की पुनरो पुनर्कल्पना सम्मेलन का आयोजन किया है? तो ये किया है संस्कृति मंत्रालय द्वारा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने सार्स कोव टू वायरस का पता लगाने के लिए नया प्रौद्योगिकी मंच विकसित किया है? तो ये किया है भारत ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे इसी क्रम में और आपके 11 फरवरी 2022 की currentaffairs देखेंगे। इसका पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश की सरकार ने ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये लगाया है भारत सरकार ने। भारत ने क्या किया है कि जो विदेशों से, अन्य देशों से ड्रोन आते थे उन पर बिल्कुल प्रतिबंध लगा दिया है। अब क्या करेंगे, वो अपने ही देश में मेरे मेड इन इंडिया से बढ़ावा देने के लिए उनके आयातों पर प्रतिबंध लगा दिया है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला है कि हाल ही में स्वैच्छिक प्रतिधारण मारों के तहत विदेश पोर्ट विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के लिए स्थानीय ऋण बाजार में निवेश करने की सीमा एक लाख करोड़ बढ़ाकर दो दशमलव पाँच करोड़ किस बैंक ने की? तो ये की है भारतीय रिजर्व बैंक ने। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस कंपनी ने स्टर्लिंग एंड विल्सन सोलर में 40% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? तो ये किया है रिलायंस कंपनी ने। आगे बढ़ेंगे इसी क्रम में प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में टॉमकॉम के 2021 ट्रैफिक सूचकांक के अनुसार दुनिया का पांचवां सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है? तो सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर पाँचवें स्थान पर है आपका मुंबई, और वहीं बात करूँ दिल्ली की तो दिल्ली का है आपका ग्यारहवां स्थान। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में National Rifle Association of India ने किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं अखिल भारतीय बधिर खेल परिषद के साथ। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस बैंक ने मौद्रिक नीति रेपो दर चार प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा है, यानी उसे परिवर्तन नहीं किया है? तो ये किया है आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक ने। अगला प्रश्न है आपका कि हाल ही में किस सुरंग को आधिकारिक तौर पर यूके स्थित वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स द्वारा दस हजार फीट से ऊपर दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग रूप में प्रमाणित किया गया है? तो ये किया गया है अटल सुरंग को। अटल सुरंग अगर पूछा जाए किस दर्रे के पास है तो यह है रोहतांग दर्रे में स्थित है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में ई श्रम प्लेटफॉर्म पर कितने अनौपचारिक कर्मचारी पंजीकृत हुए हैं? तो ये हुए 25 करोड़ से अधिक। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला देखेंगे और प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया? तो विश्व दलहन दिवस जो है वो आपका 10 फरवरी को मनाया गया और इसका जो थीम था वो क्या था? Pulses to empower youth in achieving sustainable agri food system, ये इसका थीम था इस बार का। तो मोस्ट है इस आपका जो थीम है वो आप जरूर याद कर लीजिए। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में किस आयोग ने यूनाइटेड किंगडम के खिलाफ पहला पोस्ट ब्रेक्सिट केस शुरू किया है? तो ये किया है यूरोपीय आयोग ने। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में किस आयोग को छियालीस सौ करोड़ रुपए की लागत के साथ मार्च 2026 तक बढ़ा दिया गया है? तो ये बढ़ाया गया है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में फाइबर इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फाइबर इंडिया के अध्यक्ष के रूप में विश्व बैंक के पूर्व सलाहकार प्रदीप शाह को नियुक्त किया गया है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, है कि राजस्थान में दस हजार करोड़ रुपए के निवेश के साथ दस हजार मेगावाट और सॉरी सौर ऊर्जा परियोजना के निर्माण के लिए एक समझौते पर हस्त, किसने हस्ताक्षर किए? तो ये किए हैं राज्य के स्वामित्व वाली टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड ने। अगला प्रश्न है कि भारत को कितने वर्षों में तीन 47.55 बिलियन का एफडीआई प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है 5 वर्षों के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। और बारह फरवरी, 12 फरवरी के पूछे गए प्रश्न हम सभी देखेंगे। तो प्रश्न आपका पहला है कि हाल ही में मद्रास उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया? तो मद्रास उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश ये किया गया है मुनीश्वर नाथ भंडारी को। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रश्न अगला है कि एचआईवी की सह खोज के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाले ल्यूक मॉन्टेनियर, मॉन्टेगनियर का फरवरी 2022 में निधन हो गया। वे किस देश के थे? तो ल्यूक मॉन्टेगनियर वो आपके फ्रांस के रहने वाले थे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के शीर्ष संवैधानिक निकाय द्वारा बर्किना फासो का राष्ट्रपति घोषित किया गया? तो ये किया गया पॉल हेनरी सेंड आगो दामिबा को। और ये बर्किना फासो कहाँ है? ये है पश्चिमी अफ्रीका में। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रश्न आपका अगला है, किसी क्रिकेटर ने तो सॉरी किस क्रिकेटर ने E S P N, E S P N Cricinfo test बल्लेबाजी अवार्ड जीता है? तो ये जीता है ऋषभ पंत ने। अब ई एस पी एन की फुल फॉर्म क्या होती है? ये होती है entertainment and sports programming network. अगला प्रश्न है कि किस क्रिकेटर ने E S P N Cricinfo captain of year, तो कैप्टन ऑफ ईयर का पुरस्कार जीता है केन विलियमसन ने। और केन विलियमसन कहाँ के रहने वाले हैं? ये आपके हैं न्यूजीलैंड के रहने वाले। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न आपका अगला है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाओं के लिए लिक्विडिटी, लिक्विडिटी विंडो को कब तक बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ा दिया है 30 जून 2022 तक। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपका अगला है, विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों की भूमिका को पहचानने के लिए, महिलाओं और लड़कियों की भूमिका को पहचानने के लिए किस बैंक को विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों के, महिलाओं और लड़कियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दस तो ग्यारह फरवरी को। अगर बात की जाए इसका जो थीम था यानी विषय था वो क्या था? Equity, equity, diversity and inclusion, water unites us. अगला प्रश्न है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने नाभिकीय संलयन ऊर्जा के उत्पादन में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है? तो ये किया है यूनाइटेड किंगडम ने। अगला प्रश्न है आपका कि हाल ही में किस राज्य में वित्तीय सहायता राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना की शुरू, शुरुआत की गई? तो ये की गई है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में आपकी राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना की शुरुआत की गई है। प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में भारतीय एयरटेल समर्थित वन वेब ने 10 फरवरी 2022 को फ्रेंच युगाना के कैरो में युगाना स्पेस सेंटर से एयरिन स्पेस द्वारा कितने उपग्रहों का सफल तैनाती की पुष्टि की है? तो ये की है चौंतीस की, 34। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अतिरिक्त 5 साल के लिए टाटा सन्स के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है एन चंद्रशेखरन को। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में 11 फरवरी 2022 को स्वतंत्रता सेनानी तिलका मांझी की कौन सी जयंती मनाई गई? तो ये मनाई गई है 272वीं, यानी 11 फरवरी 2022 को तिलका मांझी की जयंती मनाई जाती है। और इस बार ये आपकी कौन सी थी? 272वीं जयंती थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस ये मनाया गया है 10 फरवरी को। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में 2021 लोकतंत्र सूचकांक में शामिल 165 देशों में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो भारत का रहा है 46वां स्थान। अगर बात करूं सबसे पहला स्थान तो ये रहा है नॉर्वे। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि हाल ही में फ्रांस में वन ओशन समिट का को कौन संशोधित करेगा? तो फ्रांस में वन ओशन समिति को ये हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किन देशों के बीच परमाणु निरस्त्रीकरण वार्ता 10 फरवरी को होगी? तो ये होगी भारत और यूरोपीय संघ के बीच। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। आज है 13 फरवरी और 13 फरवरी के भी हम प्रश्न देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो चलिए पहला प्रश्न है आपका कि भारतीय वायुसेना के कितने सदस्यों का एक दल सिंगापुर, सिंगापुर एयरो शो 2022 में भाग लेने के लिए सिंगापुर के चंगी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुंचा? तो ये पहुंचे हैं 40 सदस्यों का एक दल। ठीक है, आगे ओ सॉरी 44 सदस्यों का एक दल जो है सिंगापुर एयरो शो में पहुंचा है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक ने कृषि पारिस्थितिकी आधारित कार्यक्रम जीवा शुरू किया है। यह कितने राज्यों में अपने मौजूद वाटरशोड, वाटरशेड और वाडी कार्यक्रमों के तहत प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देगा? तो ये है 11। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि रक्षा मंत्रालय ने हाई एल्टीट्यूड स्यूडो सैटेलाइट विकसित करने के लिए किसके साथ एक डिजाइन और विकास अनुबंधन का हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं new space research and technologies में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला है कि हाल ही में किसने सार्वजनिक क्षेत्र की संस्थाओं की श्रेणी में वर्ष 2021-22 के लिए वित्तीय रिपोर्ट में उत्कृष्टता के लिए आईसीएआई पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है स्टेले। तो आईसीएआई की फुल फॉर्म क्या होती है? ये होती है institute of chartered accounts accountants of India. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपका अगला है कि किस आईआईटी की महिला वैज्ञानिक डॉक्टर ई पूनगुझली, पूनगुझली को वेंजो थायोफेने नामक औषधीय रूप से महत्वपूर्ण यौगिक के उत्पादन लिए हरित पद्धति विकसित करने के लिए पेटेंट प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है आईआईटी मद्रास को। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि किस संस्थान के भारतीय वैज्ञानिकों की एक टीम ने डेयरी उत्पाद से अगली पीढ़ी के प्रोबायोटिक जीवाणु लैक्टोबैसिलस प्लांटरम जेबीसी फाइव की पहचान की है? तो ये की है institute of advanced study in science and technology ने। प्रश्न आपका अगला है कि भारत ने देश के पहले कोविड नाइन्टीन प्रकोप का प्रबंधन करने के लिए किस देश को चिकित्सा आपूर्ति की एक खेप भेजी है? तो ये भेजी है किरीबाती को। अगला प्रश्न है आपका कि किस देश के राष्ट्रपति ने अपनी इंडो पैसिफिक रणनीति जारी की है? तो ये की है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है और लास्ट प्रश्न है आपका इस वीडियो का कि किसके द्वारा अनुमोदित ड्रोन स्कूल द्वारा single window digital sky platform के माध्यम से जारी रिमोट पायलट सर्टिफिकेट देश में ड्रोन के संचालन के लिए पर्याप्त होगा? तो ये हुआ है आपका नागरिक उड्डयन महानिदेशालय द्वारा। तो ये थे आपके एक सप्ताह के करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो मैंने आपको कराए हैं। और मिलते हैं हम आपको अगले संडे एक सप्ताह के करंट अफेयर प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।